आज का जो टॉपिक है वो है ईद फेशियल एट होम, यानी कि ईद की तैयारियां या अपनी स्किन को ईद के लिए आप कैसे रेडी करेंगे और फेशियल क्या होता है और आप घर में कैसे कर सकते हैं। फेशियल का मतलब है डीप क्लींजिंग। फेस के लिए, स्किन के लिए हम डीप क्लींजिंग बोलते हैं, वरना आपने देखा होगा कि आप घरों के अंदर हम अपने किचन, अपने वॉशरूम या अपने वार्डरोब्स की डीप क्लीनिंग करते हैं। डीप क्लीनिंग जब हम करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम सारी की सारी गंदी चीज़ें भी निकाल देते हैं और हर तरह की जो भी चीज़ है या हर जो क्या कहते हैं कॉर्नर एंड नुक है उसको हम साफ़ करते हैं और डीप क्लीनिंग में हर तरह की सफाई हमने कर देनी होती है। उसी तरह से जो हमारी स्किन है उसको भी डी क्लटर किया जाना चाहिए, उसकी भी सफाई बहुत ज़रूरी है। और मैं आपको बताऊं, अगर आपकी स्किन जो है वो वेल प्रिपेयर्ड होगी तो फिर आप देखेंगे कि आपको इतने makeup की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी इस गर्मी के मौसम में, और आप फिर भी फ्रेश और हेल्दी लग रहे होंगे और आपकी स्किन साफ़ होगी तो ग्लो तो आ ही जाएगा। ठीक है जी। तो फेशियल का बेसिकली मतलब क्या होता है, डीप क्लिनजिंग, यानी कि डीप क्लीनिंग करना अपने फेस की स्किन की। ठीक है जी। इसमें हमने क्या करना है कि मैं आपको सबसे पहले इसके स्टेप्स बताने वाली हूँ। स्टेप्स को अगर आप लिख लेंगे तो वो बहुत अच्छा होगा। और इसको स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ज़रूरी बात, कहीं पे भी पूरी दुनिया में फेशियल में ब्लीच यूज़ नहीं होता। हमने ब्लीच किसी भी किस्म का फेस की स्किन के ऊपर यूज़ नहीं करना। आप जब भी ब्लीच यूज़ करेंगे अपनी फेस की स्किन पे तो आप देखेंगे कि आपकी स्किन अच्छे होने की बजाय सेंसिटिव होती जाएगी, उसके ऊपर रैशेस बनेंगे, वो कहीं से बर्न हो जाएगी और अच्छे होने की बजाय बुरी होती जाएगी। लेकिन फॉर समहाउ अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जब भी आप सैलॉन्स पे जाएंगे या पार्लर्स में जाते हैं तो सैलॉन्स पे उन्होंने इस स्टेप को रखना ही है। एक तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आपने स्टीम बिल्कुल नहीं लेनी है। ज़्यादातर all over the world steam जो है वो फेस पे स्टीम देना जो है वो ऑब्सलीट हो गया हुआ है, because आप टेम्परेचर को या कितना टेम्परेचर आपको देना चाहिए या कैसे लेना है ये लर्न करना मुश्किल होता है, और बजाय इसके कि स्किन को स्किन के ऊपर कोई अच्छा इफेक्ट आए, बुरा इफेक्ट आने का चांस ज़्यादा हो जाता है। तो आपने दो चीज़ें याद रखनी है फेशियल करते हुए कि आपने ब्लीच यूज़ नहीं करनी, किसी भी किस्म का ब्लीचिंग एजेंट यूज़ नहीं होना चाहिए स्किन के ऊपर, और उसके अलावा स्टीम यूज़ नहीं करनी। ठीक है जी। तो हम जल्दी जल्दी सबसे पहले जो स्टेप्स हैं उनको देख लेते हैं जी। क्या स्टेप्स हैं? सबसे पहले नंबर वन पे है क्लिनजिंग। हमने डीप क्लींजिंग करनी है, ठीक है। उसके बाद आता है जी वॉशिंग, आपने फिर फेस को वॉश करना है। फिर आता है एक्सफोलिएशन, फिर हमने एक्सफोलिएट करना है। एक्सफोलिएट करने के बाद, उसको उतारने के बाद, एक्सफोलिएशन के बाद हमने मास्क यूज़ करना है। मास्क यूज़ करने के बाद हम कोई भी सिरम लगाते हैं ताकि जो सिरम है या जो भी न्यूट्रिशन जो हम देना चाहते हैं अपनी स्किन को वो अंदर चली जाए, ठीक है। और फिर सिरम के बाद हमने मॉइस्चराइज़ करना होता है और मॉइस्चराइज़ करने के बाद हमने मसाज करना है, ठीक है जी। तो मैं आपके साथ फिर से बोल रही हूँ, ये सेवन स्टेप्स हैं। सेवन स्टेप्स में जो फर्स्ट स्टेप है वो है डीप क्लिनजिंग, जो सेकंड स्टेप है that is washing, यानी कि अपने फेस को वॉश करना। जो थर्ड स्टेप है उसमें है एक्सफोलिएशन। एक्सफोलिएट करने के बाद आपने यूज़ करना है मास्क। मास्क यूज़ करने के बाद हम यूज़ करेंगे सिरम ताकि जो भी न्यूट्रिशन देना चाहते हैं स्किन को वो मिल जाए। और फिर उसके बाद हम करेंगे मॉइस्चराइज, और मॉइस्चराइज करने के बाद last and the seventh step is massage, ठीक है। तो ये तो हो गए एसेंशियल सेवन स्टेप्स। अब मैं आपको जल्दी जल्दी कुछ चीज़ें दिखाने वाली हूँ ताकि आपको ये अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि आपने क्या करना है, ठीक है। सबसे पहले तो ये कि आपकी स्किन पे कुछ भी लगा हुआ नहीं होना चाहिए, आपकी स्किन बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। साफ़ का मतलब कोई मॉइस्चराइज़र नहीं, कोई कोई चीज़ आपके फेस के ऊपर नहीं होनी चाहिए, कोई सिरम, कोई मॉइस्चराइज़र, कुछ भी नहीं, कोई सनब्लॉक नहीं, ठीक है। आपने जो फर्स्ट स्टेप करना है that is deep cleansing. Deep cleansing के लिए ऑल स्किन टाइप्स मैं आपको ये दिखा रही हूँ, ये किसी भी एज ग्रुप में और किसी भी स्किन टाइप पे आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आपके साथ साथ आपके घर में जो भाई हैं या आपके हस्बैंड्स हैं या आपके फादर्स हैं, आप उनका भी साथ साथ यही वाले स्टेप्स करके उनकी स्किन को भी नीट एंड क्लीन कर सकते हैं, ठीक है। ये ऑल स्किन टाइप्स है, ये क्लिनजिंग है। इसके अलावा जिनकी स्किन पे बहुत ज़्यादा ऑयल आता है या यंग स्किन है और बहुत ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस होता है, एक्नी है या एक्नी प्रोन है, वाइट हेड्स हैं, ब्लैक हेड्स हैं, और या फिर बहुत ज़्यादा पसीना आता है, बार बार फेस को साफ़ करना पड़ता है, उनके लिए ये है। तो ये दोनों ही बेसिकली डीप क्लिनजिंग जो है क्लेज मैं आपको दिखा रही हूँ। ये एजड स्किन और उसके अलावा अगर ड्राई स्किन है और या फिर नॉर्मल स्किन है, ये उनके लिए है। ये उनके लिए है जिनकी स्किन यंग स्किन है, वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स हैं, पिंपल्स हैं, एक्टिव एक्नी है, या फिर ये कि बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है, बहुत ज़्यादा पसीना आता है, बार बार वॉश करना पड़ता है, तो बेसिकली ये यूज़ करना है, ठीक है। क्लिनजिंग करने का तरीका क्या होता है, आपने हल्का सा गीला करना है, पूरा पानी ना गिराएं अपने फेस के ऊपर, हल्का सा इसको डैम्प कर लें, यानी कि फेस को हल्का, फेस की स्किन को हल्का सा डैम्प करें और अपने हाथों को गीला कर लें। उसके बाद आपने क्लिनजिंग क्ले को यहाँ लिया और उसको डिस्ट्रीब्यूट किया और बिल्कुल इसी मैनर में आपने उसको लगाना या यूज़ करना शुरू करना है। नेक को आपने नहीं भूलना, ठीक है। इसके लिए आपको कितना टाइम चाहिए? ओनली टेन सेकेंड्स, सिर्फ दस सेकेंड के लिए आपने क्लिनजिंग करनी है, including your face and your neck. उससे ज़्यादा आपको क्लिनजिंग की ज़रूरत नहीं है। ये मैंने आपको क्लिनजिंग का तरीका बता दिया। उसके बाद आ जाता है फेस वॉश करना है। क्लिनजिंग को फिर आपने उतारना है उसको आपने ज़रूर उतारना है, उसको सादे पानी से आप वॉश कर देंगे। जब आप वॉश कर लेंगे तो फिर आपने अपना फेस वॉश यूज़ करना है। फेस वॉश जो भी आप अपनी रूटीन में यूज़ करते हैं, you can use that. और यूजुअली तो हम बताते ही रहते हैं कि आपके लिए सूटेबल कौन सा फेस वॉश है और आपको क्या चीज़ यूज़ करनी चाहिए, ठीक है। फेस वॉश हो गया। फेस वॉश करने के बाद अब हम आ जाते हैं एक्सफोलिएशन पे। ये देखिए, मैं आपको एक्सफोलिएटिंग जेल दिखा रही हूँ। ऑल स्किन टाइप्स पे यूज़ हो सकती है, किसी भी एज ग्रुप पे यूज़ हो सकती है, मेल फीमेल कोई भी इसे यूज़ कर सकता है। इसकी ब्यूटी क्या है कि ये बेसिकली जो एक्सफोलिएशन करेगी उससे आपकी डेड स्किन भी उतरेगी और उससे एक तरह से डबल क्लिनजिंग भी हो जाएगी। डेड स्किन भी उतरेगी और आपके पोर्स भी क्लियर होंगे। ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये एक्सफोलिएशन है। एक्सफोलिएशन के लिए ऑल स्किन टाइप्स के लिए दिखा रही हूँ। ये भी जो आपने यूज़ करना है वो अपनी गीली स्किन के ऊपर, डैम्प स्किन हुई हुई है ना आपकी, आपने अभी अभी फेस वॉश किया होगा, डैम्प स्किन के ऊपर ही आपने इसको यूज़ करना है। बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे आप थोड़ा सा ले लेंगे और उसके बाद जो है वो आपने इसी तरह से अपने फिंगर टिप से इसको यूज़ करना है, इंक्लूडिंग your neck, नेक को भी इंक्लूड करें, ठीक है। ये भी आपने टेन सेकेंड्स यूज़ करना है। एक तो मैंने ये दिखाया है, एक्सफोलिएशन की जगह आप जो हैं वो एंजाइम पील्स भी यूज़ कर सकते हैं और उसके अलावा पील्स भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये देखें, ये एक्सफोलिएशन के लिए एक्सफोलिएटिंग जेल है, ये एंजाइम पील है और ये जो आप देख रहे हैं ये बेसिकली जो है वो A H A B H A peel है, ए एच ए पील है, ठीक है। अच्छा, ये दोनों पील्स हैं, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? जो ये वाली पील है एंजाइम पील, ये ज़्यादा डीप पेनिट्रेट नहीं करती है, ऊपर से आपकी स्किन के ऊपर से जो डेड सेल्स हैं वो हटा देती है, ठीक है, बट इसकी डीप पेनिट्रेशन नहीं है। ये जो ए एच ए पील है ये एट परसेंट है और इसकी डीप पेनिट्रेशन है, ठीक है। जो एक्सफोलिएंट होता है वो एक्सफोलिएशन जो है वो सिर्फ आपकी स्किन के ऊपर से जो डेड लेयर है वो उतार रहा है, ठीक है। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, जिनकी स्किन पे दाने निकलते हैं या एक्टिव पिंपल्स हैं, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है, बहुत ज़्यादा पसीना आता है, उनके लिए एंजाइम पील्स बहुत अच्छे रहते हैं, ठीक है। ये ऑल स्किन टाइप्स है, आप एजड हैं, आप यंग हैं, आप मेल हैं, फीमेल हैं, आप ये यूज़ कर सकते हैं। बट जो पील्स होती हैं उनको आप पंद्रह दिन में एक दफ़ा यूज़ करेंगे, उससे ज़्यादा जल्दी यूज़ नहीं करना। जो एक्सफोलिएशन है, जिनकी स्किन ऑयली होती है, जिनकी स्किन पे वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स होते हैं या फिर एक्टिव पिंपल्स होते हैं या एक्नी प्रोन होती है, उन्होंने वो वो लोग ये डेली भी यूज़ कर सकते हैं एक्सफोलिएशन के लिए टेन सेकेंड्स के लिए। नहीं तो आप एक दिन छोड़ के एक दिन कर सकते हैं। जिन लोगों की स्किन ड्राई है या एजड है वो एक्सफोलिएशन के लिए इसको हफ्ते में तीन दफ़ा यूज़ कर सकते हैं। ये तीनों चीज़ें जो मैंने आपको दिखाई हैं वो आपने यूज़ टेन सेकेंड्स के लिए ही करनी है। फ़िलहाल हम जो बात कर रहे हैं वो फेस एंड नेक की कर रहे हैं, ठीक है। होगी जी हमारी एक्सफोलिएशन।
एक्सफोलिएशन के बाद जो है आपने अपने फेस को फिर से पानी से वॉश कर दिया। वॉश करने के बाद आपने मास्क लगाना है। अब मैं आपको डिफरेंट तरह के मास्क दिखा रही हूँ। Let's suppose कि स्किन जो है वो नॉर्मल है या नॉर्मल नॉर्मल स्किन है और उसके ऊपर पिगमेंटेशन है, ठीक है। तो ये वाला मास्क जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये पिगमेंटेशंस को ख़त्म करेगा, अनइवन टोन को ख़त्म करता है, ये उसके लिए है। अब मैं आपको एक और मास्क दिखा रही हूँ जिनकी स्किन जो है उसके ऊपर एक्नी है या एक्नी प्रोन है या बहुत ज़्यादा ऑयली है, वो ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अब मैं आपको एक और मास्क दिखा रही हूँ। ये मास्क उनके लिए है जिनकी स्किन पे बहुत सारे वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स होते हैं, ठीक है, बहुत सारा पसीना आता है, बहुत सारे ओपन पोर्स होते हैं, ये उनके लिए है, ठीक है। मैंने आपको तीन तरह के मास्क दिखाए हैं राइट now, फिलहाल for now I have shown three mask, ठीक है। ये जो है ये पिगमेंटेशन को ख़त्म करने के लिए है, ये एक्नी प्रोन स्किन के लिए है, ये जिनके white heads black heads open pores हैं ये उनके लिए है। अब आ जाता है कि स्किन नॉर्मल है और सिर्फ खाली हमें वाइटनिंग या ब्राइटनिंग चाहिए, उसके लिए मैं आपको ये वाला मास्क दिखा रही हूँ, ये भी बहुत अच्छा है। उसके बाद स्किन जो है वो नॉर्मल है या एजड है या ड्राई है और आपको सूद करना है और आपको हाइड्रेशन देनी है स्किन पे, तो फिर आप ये वाला मास्क यूज़ करें, ठीक है। अच्छा, अब मैंने आपको फाइव वैरायटीज़ दिखाई हैं, ये दोनों भी मास्क हैं और इसके अलावा ये भी, ये तीनों भी मास्क हैं। ये तीनों जो है मास्क डिफरेंट तरह के होते हैं। इस मास्क को जब आप लगाएंगे तो उसके बाद इसको पानी से उतारना पड़ेगा। कुछ ऐसे मास्क होते हैं जिनको वॉश करना पड़ता है, कुछ ऐसे मास्क होते हैं जो शीट मास्क होते हैं जिनको उतारने के बाद कुछ नहीं करना पड़ता, वो शीट होती है वही आप उतार देते हैं, ठीक है। और कुछ ऐसे मास्क होते हैं जिनको आपको रिप ऑफ करना पड़ता है, ठीक है, इनको खींच के उतारना पड़ता है, नीचे से ऊपर उतार सकते हैं या ऊपर से नीचे उतार सकते हैं, बहुत स्लोली स्लोली जेंटली आराम से, ठीक हो गया। अच्छा जी, मास्क कितनी देर लगाना है? मास्क आपने ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स के लिए लगाना होता है, बीस से तीस मिनट तक, ठीक है। उसके बाद आपने मास्क को उतार दिया। मास्क को उतारने के बाद आपने क्या करना है, सिरम लगाना है। सिरम जो है वो ड्रॉप्स में डा, डाल के, I mean drop, ज़्यादातर ड्रॉपर्स ही होते हैं, तो आपने यहाँ पे थोड़ा सा ले लिया और उसके बाद उसको आपने अच्छी तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक कुछ इक्विपमेंट्स दिखाना चाहूँगी जो कि आप घर में यूज़ करके अपनी जो पेनिट्रेशन होती है किसी भी चीज़ की उसे ज़्यादा कर सकते हैं, ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पे मैं आपको एक डिवाइस दिखा रही हूँ, बड़ी सिंपल सी छोटी सी डिवाइस है, आम आपको किसी भी शॉप से या ऑनलाइन मिल जाती है। इसको कहते क्या हैं? इसको कहते हैं क्रीम डिफ्यूज़र, ठीक है। डिफ्यूज़र का मतलब है कि आपकी स्किन के अंदर डिफ्यूज़ करने के लिए ये यूज़ होता है, ठीक है।
कोई भी एप्लीकेशन, कोई भी चीज़ जिसको आपने स्किन के अंदर एंटर करवाना है, स्किन के अंदर एब्जॉर्ब करवाना है, ज़्यादा अच्छे तरीके से डिफ्यूज़ कराना है स्किन के अंदर, तो इसको डिफ्यूज़र कहते हैं, जो कि बेसिकली पेनिट्रेशन को ज़्यादा करता है। यूज़ करने का क्या तरीका होता है? सिंपल होता है। जैसे आपने सीरम लगा लिया अपने फेस के ऊपर, तो उसके बाद आप इसको ऐसे करके चलाते जाएंगे तो वो अंदर चला जाएगा, यानी कि हमने पेनिट्रेशन या एब्जॉर्प्शन ज़्यादा कर दी। उसके बाद आ जाता है जी सीरम लग गया। सीरम लगाने के बाद आपने मॉइस्चराइज़र लगाना है। मॉइस्चराइज़र जिस तरह से हम बताते ही रहते हैं, आपको गाइड करते रहते हैं कि आपने अपनी स्किन टाइप के हिसाब से लेना होता है, तो आपने मॉइस्चराइज़र ले लिया, ठीक है जी। अब आपने मॉइस्चराइज़र लगा लिया तो मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद क्या करना है? Now you have to massage. ये देखें, ये एक मसाजिंग टूल है, ये मैं पहले भी दिखा चुकी हूँ आपको, ऑनलाइन भी अवेलेबल है, आपको शॉप्स में भी अवेलेबल होता है। ये मसाजिंग टूल है। आपने अपना मॉइस्चराइजिंग क्रीम या मॉइस्चराइज़र जो है वो लगा लिया, जो भी है, जेल फॉर्म है, क्रीम फॉर्म है, जो भी है, लोशन फॉर्म है। उसके बाद आपने इसको यूज़ करना है। ये देखिए, ये इसकी डायरेक्शन होगी, ऐसे ऐसे, इधर से भी ऐसे, इधर से भी ऐसे, ऐसे ऐसे करके आप यूज़ करेंगे। इधर से आप ऐसे जा सकते हैं और ऐसे जा सकते हैं। अपर लिप्स के लिए के एरिया पे ऐसे जाएंगे, चिन को यहीं पे रखेंगे। उसके बाद आपकी जो ये वाली जगह है, जो आपकी जॉ लाइन है, नीचे से चिन है, उसको आप इस डायरेक्शन में करेंगे और फिर नेक के मसल्स को आप ऐसे ऐसे इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। जो ये वाला एरिया है इस पे देखें, ऐसे ऐसे और ऐसे, यहाँ पे आपने इस तरह से यूज़ करना है, ठीक है जी। तो जब आपने मॉइस्चराइज़र लगा दिया उसके बाद आपने मसाज करनी है। अब मैंने आपको इसका टूल भी दिखाया है, अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाने लगी हूँ। ये देखें, ये भी एक छोटा सा टूल है, इसके अंदर से यूजुअली लाइट निकलती है, ठीक है। जैसे मैं इसको ऑन करूँगी तो एक मिनट, सॉरी मैंने इसकी लीड निकाल दी है, let me put the lead. ये देखें, ये देखें जैसे इसकी लाइट जल रही है इस वक्त, इसमें ग्रीन लाइट आ रही है, ठीक है। इसमें ग्रीन लाइट भी आती है, इसमें ये येलो एंड ग्रीन मिक्स भी आती है और एक रेड लाइट आती है, ठीक है। अब जिन लोगों को जो ट्रिक है, जिन लोगों की स्किन नॉर्मल है वो ग्रीन लाइट पर रख के इसको ऐसे ऐसे करके यूज़ करेंगे तो जो आपने मसाज की हुई है या जो क्रीम लगाई हुई है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से आपकी स्किन में जाएगी और आपके मसल्स को रिलैक्स कर देगी, आपकी हीलिंग करवाएगी, आपकी रिजुविनेशन करवाएगी, ठीक है। जिन लोगों की स्किन पे एक्नी होती है उनको ग्रीन लाइट चाहिए होती है। जिन लोगों की स्किन के ऊपर कुछ नहीं है, सिर्फ उनको हील करना है या फिर जो है वो रिकवर करना है अपनी स्किन को, तो वो बेसिकली येलो लाइट पे जाएंगे। और जिन लोगों की स्किन एजड है और वो एंटी रिंकल और फाइन लाइंस और ओपन पोर्स पे काम करना चाहते हैं तो उनके लिए क्या है, उनके लिए रेड लाइट है, ठीक है। ये बहुत सस्ती चीज़ें हैं, मैंने आपको तीन चीज़ें दिखाई हैं, ये बिल्कुल महंगी नहीं है। इनमें बैटरीज डलती हैं या सेल्स डलते हैं, ये ख़राब ही नहीं होती हैं, आप सालों यूज़ कर सकते हैं। वेरी नाइस इन्वेस्टमेंट, और मेरा ये ख्याल है कि ये इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए क्योंकि ये ब्रिलियंट इन्वेस्टमेंट है, बहुत इंटेलिजेंट इन्वेस्टमेंट है जिससे आप अपनी स्किन को अच्छा रख सकते हैं, ठीक है जी।
तो ये मैंने आपको स्टेप्स बताए हैं, मैंने आपको कुछ चीज़ें दिखाई हैं जिससे आप घर बैठ के ईद से पहले अपनी स्किन को डीप क्लेंस कर सकते हैं, उसको फ्रेश और हेल्दी लुक दे सकते हैं और ईद वाले दिन जो है वो ज़बरदस्त नज़र आ सकते हैं। ठीक है जी। अच्छा, और एक और एडवाइस जो है वो ये है, स्टेप्स तो मैंने सारे बता दिए हैं, चीज़ें भी मैंने बहुत सारी आपको दिखाई हैं और डिस्कस की हैं। एक और चीज़ या एक और एडवाइस जो मैं आपको या एक और जो ट्रिक मैं आपको बताना चाहती हूँ या टिप, वो ये है कि ट्राई करें कि आप केकी सा लुक या makeup मत रखें, क्योंकि जब उसके ऊपर पसीना आएगा तो आप देखेंगे क्रैक्स पड़ जाएंगे। अच्छा, इसीलिए मैंने इस वक्त जो है, जैसे मैं आपको सन ब्लॉक्स दिखाती रहती हूँ, ऐसे सन ब्लॉक्स जो कि टिंटेड होते हैं, मैंने इस वक्त टिंटेड सन ब्लॉक लगाया है। आप भी टिंटेड सन ब्लॉक्स अगर लगाएंगे तो आपको कोई और चीज़ स्किन के ऊपर आपने वेल प्रिपेयर्ड की हुई है स्किन, तो उससे फिर ये होगा कि आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं लगानी पड़ेंगी स्किन पे और वैसे ही आपकी स्किन जो है वो फ्रेश लुक देगी। उसके साथ साथ ये होता है कि अगर आप आईज़ के ऊपर वाइब्रेंट कलर कोई यूज़ कर लें, जैसे मैंने इस वक्त येलो कलर यूज़ किया है, मैंने इसीलिए किया था कि मैं आपके साथ शेयर कर सकूं कि अगर आप कोई वाइब्रेंट लिप कलर यूज़ करते हैं या वाइब्रेंट आई कलर यूज़ करते हैं, आईब्रो आईब्राउज बना लेते हैं और उसके अलावा जो है वो आप मस्कारा लगा लेते हैं, तो आपको बहुत सारे makeup की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी स्किन बच जाएगी, वो ब्रीथ करती रहेगी, आपकी स्किन जो है वो आपको तंग नहीं करेगी। अब हम आ जाते हैं कि आपने एक और काम भी करना है और वो है कि आपने घर में एक टोनर बनाना है। बहुत आसान है। आप क्या करेंगे, आपने खीरा लेना है, खीरे को छिलके के साथ ही जो है, छिलका नहीं उतारना, छिलके के साथ ही उसको धो लें, ड्राई कर लें और फिर उसके बाद उसको ग्रेट कर लें या कद्दूकश कर लें। उसके बाद मलमल के कपड़े से उसका जो जूस है उसको निकाल लें। वो जूस जो है वो आपने स्प्रे बॉटल में डाल लेना है और स्प्रे बॉटल को आपने फ्रिज में रख देना है। अब आप उसको बार बार निकाल के अपने फेस के ऊपर यूज़ करेंगे और आप देखेंगे कि आपकी स्किन जो है वो बिल्कुल सूद रहेगी, उस पर कोई रैश या रेडनेस नहीं होगी। चाहे आप किचन में काम कर लें, चाहे आप धूप में आपको जाना पड़ेगा, आप बिल्कुल फ्रेश फील करेंगे, आपकी स्किन आपको थकी भी नहीं लगेगी और बिल्कुल फ्रेश और हेल्दी लुक देगी। ठीक है जी। तो ये थे कुछ ख़ास स्टेप्स जो कि मैंने आपके साथ शेयर की हैं, जो कि आप घर में कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन ज़्यादा अच्छी लगे तो फिर आपको पता है कि क्लिनिक में जो है वो डिफरेंट तरह के फेशियल्स जो हैं वो अवेलेबल हैं। उसमें वाइटनिंग फेशियल्स भी हैं, उसमें रीजुविनेटिंग फेशियल्स भी हैं, उसके अलावा जो है वो हाइड्रा फेशियल भी होता है। तो अगर आप चाहते हैं तो आप क्लिनिक से भी फेशियल्स ले सकते हैं ताकि आपकी स्किन जो है वो वेल प्रिपेयर्ड हो और आपको makeup कम से कम करना पड़े और आप अपने अच्छे लुक्स के साथ अपनी ईद को एंजॉय कर सकें। ठीक।